Hello students, welcome to targetnetjrf platform. आज मैं आप लोगों के सामने आई हूँ जो भी हमारा डिग्री प्रोग्राम है, बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम, ठीक है, उसमें थोड़े बहुत चेंजेस हुए हैं कि कब किसी स्टूडेंट को सर्टिफिकेट मिलेगा, कब उसको डिप्लोमा मिलेगा, कब उसको बेसिकली एक्चुअल में डिग्री मिलेगी और कब उसको डिग्री विद रिसर्च मिलेगा, ठीक है। क्योंकि आप लोगों को पता है कि हमारे पास जो अभी करंट एजुकेशन सिस्टम है उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। वो क्या है कि अगर मान लीजिए मैंने, ठीक है, किसी भी एक डिग्री प्रोग्राम है, चार साल का डिग्री प्रोग्राम था, वो मैंने एक साल बेसिकली उसमें इन्वेस्ट कर दिया, एक साल अपना लगा दिया है। अगर मुझे लगता है कि यार मेरे को इसमें चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है, मुझे अपना करियर किसी दूसरे लाइन में बनाया है, ठीक है, तो वो एक साल मेरा वेस्ट हो जाता है, फिर मुझे किसी दूसरे बेसिकली सेक्टर में एडमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। So now that is not the case any more with the new education policy, ठीक है। So what are the propose change जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पे आई है as far as your degree और bachelors degree program is concern. So I will be writing down everything which is related to this particular section, ठीक है। So everyone just pay attention on the screen, ठीक है। So according to the NEP 2020, ठीक है, आप लोगों को चार साल लेके चलने हैं। सबसे पहले अगर आप लोगों ने सिर्फ एक ही साल कंप्लीट करा है, ठीक है, आपने कोई भी डिग्री प्रोग्राम एडमिशन लिया, एक साल आप लोगों ने किया है, तो आपको क्या मिलेगा उसके बदले में? अ सर्टिफिकेट। सर्टिफिकेट, क्योंकि आप लोगों ने एक साल कंप्लीट करा है उस पर्टिकुलर डिसिप्लिन में, ठीक है, because you have completed a year in that particular discipline, ठीक है, आपने उस पर्टिकुलर डिसिप्लिन में बेसिकली एक साल कवर किया है, ठीक है। सेकंड चीज, अगर मान लीजिए कोई भी मुझसे पूछता है कि मैडम अगर दो साल कवर कर लूँ तो मुझे क्या मिलेगा, अगर आप लोगों ने दो साल कवर कर लिए तब आपको मिलेगा डिप्लोमा का सर्टिफिकेट, ठीक है, दैट आपके पास में डिप्लोमा है, ठीक है। कब मिलेगा? जब आपने दो साल बेसिकली उसके कवर कर लिए हैं, ठीक है। क्या होगा भाई अगर हमने तीन साल कवर कर लिए, ठीक है, तो बात करते हैं तीन साल की। थर्ड क्या क्राइटेरिया है आपके तीन साल का क्राइटेरिया, तब आपको मिलेगा क्या? बैचलर्स डिग्री। तीन साल की बैचलर्स डिग्री मिल जाएगी आपको आपके थर्ड ईयर प्रोग्राम के बाद में, थर्ड ईयर प्रोग्राम के बाद में भाई, ठीक है, इंपॉर्टेंट। चार साल का प्रोग्राम है तो आपको चार साल की मल्टी डिसिप्लिनरी डिग्री मिलेगी, ठीक है, मल्टी डिसिप्लिनरी डिग्री मिलेगी, राइट, ठीक है। और आपको मिल सकती है degree with research as well, ठीक है, जिसमें आप लोगों का जो लास्ट ईयर होगा ना उसमें आप लोग अपना रिसर्च एक्सपीरियंस भी ले सकते हैं। This is true, अगर आपको रिसर्च करनी है तो वो अब आप लोगों के पास अवेलेबल है ग्रेजुएशन के टाइम पे भी, ठीक है। सो याद रखिएगा, एक साल होता है तो सिर्फ सर्टिफिकेट मिलता है एक साल का, दो साल हो जाता है डिप्लोमा मिल जाता है, तीन साल का आप लोगों का बैचलर्स डिग्री मिल जाती है और चार साल में आपको बैचलर्स डिग्री मिलती है विद रिसर्च एक्सपीरियंस, ठीक है। सो ये आप लोगों के बाद में बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आपके पास ये वाली डिग्री है ना तो then you don't need a masters degree in order to pursue what PhD, ठीक है। It is really really important, याद रखिएगा। अगर आपके पास में ये डिग्री है तो आपको मास्टर्स डिग्री की जरूरत नहीं है फिर अगर आपको पीएचडी करनी है तो, ठीक है। ugcnet इस पे इंडिविजुअली क्वेश्चंस पूछ सकता है, मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन पता है अब और आप लोगों ने शॉर्ट नोट्स में डाली होगी, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ हमारे चैनल पर बने रहिए और मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में what else you need to know, ठीक है। Thank you so much, take care.